हेलो दोस्तों, कैसे हो आप दोस्तों? आज आपको बताने वाले PF से संबंधित बहुत बड़ी जानकारी। दोस्तों, इसकी जरूरत भी आपको कभी ना कभी पड़ सकती है। दोस्तों, जब आप अपना रीजनल ऑफिस चाहते हो कि रीजनल ऑफिस हम कैसे बात करें, तो रीजनल ऑफिस की Establishment आईडी कैसे पता करें और आपका कंपनी का एड्रेस क्या है, ये सब कुछ आप अपने मोबाइल की मदद से जान सकते हो। उसको कैसे पता करना है ये मैं आपको इस प्रोसेस में बताऊंगा, एक एक पॉइंट बारीकी से समझाऊंगा और आप भी अपना Establishment आईडी पता कर सकते हो कंपनी की और रीजनल ऑफिस भी पता कर सकते हो, जिसके माध्यम से आपकी जो भी PF से संबंधित प्रॉब्लम है वह डायरेक्ट आप कंप्लेंट कर सकते हो रीजनल ऑफिस को और आपका काम हो जाएगा और आपकी कंप्लेंट को तुरंत एक्सपर्ट एक्सेप्ट कर लेगी कंपनी और आपका काम हो जाएगा। तो दोस्तों, मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं इस वीडियो में, तो आपको कुछ नहीं करना, बस वीडियो के अंत तक पूरा बने रहना है, वीडियो स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा।
दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
कंपनी के नाम से आप Establishment आईडी पूरी निकाल सकते हो, कंपनी की पूरी हिस्ट्री निकाल सकते हो कि आपकी कौन सी कंपनी है और उसकी जो Establishment आईडी होती है, मेंबर आईडी होती है, उसको आप आराम से चेक कर सकते हो और उसकी मदद से आप अपना यूएनए जनरेट कर सकते हो। अगर आपको आपका PF नंबर पता है तो तब भी आप अपना यूएनए नंबर जनरेट कर सकते हो। तो यूएनए नंबर जनरेट करने के लिए आप मेंबर आईडी कैसे पता करोगे और Establishment आईडी कैसे पता करोगे, तो उसके लिए कुछ नहीं करना, बस गूगल बार में आपको चले जाना है। आप क्रोम का भी कर सकते हो। आपको EPFO टाइप कर देना है। जैसे आप EPFO टाइप करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, तो मैं इस फर्स्ट वाले ऑप्शन जो आ रहा है इस पर ही मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर यह कुछ इस प्रकार से खुल जाता है आपके सामने। ये थोड़ा लोडिंग भी ले सकता है, आपकी नेट की स्पीड पर डिपेंड करता है। अब ये एक बैनर आ जाएगा, इसको एक क्रॉस होता है, इसमें आप देख लेना ऊपर की तरफ, उससे इसको हटा देना है। तो मैंने ये हटा दिया। अब मैं आपको इसको थोड़ा जूम करके दिखा रहा हूँ, तो आपको ये प्रॉपर दिखेगा, आपको समझ में भी आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो यह कुछ इस प्रकार से खुल गया है। अब आपको मैं यहाँ दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर आपको सर्विस वाला ऑप्शन एक दिख रहा होगा, तो इस सर्विस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। मैं कोशिश करता हूँ तीर के निशान से इसको दिखाने की, इस पर क्लिक कर देना है। मैंने जैसे ही इस पर क्लिक किया है तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है, आप देख लेना फॉर एम्प्लॉयर्स, फॉर एम्प्लॉयज, चार पांच ऑप्शन है, मैं पूरा बताना नहीं चाहता आपको, जो हमको काम करना है उसी की बात करते हैं। फॉर एम्प्लॉयर्स, एम्प्लॉयर्स फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है उसमें आपको क्लिक करना है। तो आपको समझा देता हूं मैं, आपको समझ में भी आ गया होगा। यहाँ से तीर के निशान से जल्दी आएगा। यहाँ पर इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, तो मैं इस ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैंने इस ऑप्शन पर क्लिक किया है तो आपके सामने जो Establishment आईडी खोलने का जो वो होता है सर्विस का लिंक, वह आपको यहाँ पर नजर आएगा। अब आपको मैं इसको जूम करके दिखा रहा हूँ, थोड़ा ये आपको डार्क, डार्क स्क्रीन में दिख रहा होगा, आप यहाँ देख लेना, आपको समझ में आ रहा होगा। सर्विस लिख रहा है, इसके अंदर ऑप्शन होते हैं, यहाँ पर आपको समझा देता हूँ किस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है उसकी बात कर लेते हैं। आपको इस ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करना है।
यहाँ पर पे मैं आपको दिखा देता हूँ सर्विस ऑप्शन जो इधर आ रहा है, यहाँ पर आप पढ़ लेना, सर्विस ऑप्शन होगा। ये मैं एम्प्लॉयर्स वाले फोल्डर को क्लिक किया है और सर्विस वाले ऑप्शन पर आ गया हूँ। अब यहाँ पर आपको नीचे की तरफ ये दिख रहा होगा ये वाला ऑप्शन एस्टेब्लिशमेंट सर्च, तो इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप कंपनी का नाम डालकर भी आपको पूरी कंपनी की हिस्ट्री पता कर सकते हो, उसको वह कंपनी आपकी कहाँ पर है, उसका एस्टेब्लिशमेंट आईडी क्या है और मेंबर आईडी क्या है। तो मैं यहाँ से आपको बता देता हूँ, इस पर क्लिक कर देता हूँ। अगर आप मोबाइल का इस्तेमाल करते हो तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यह डेस्कटॉप मोड में करना है। डेस्कटॉप मोड में करने के लिए आपको यहाँ पर थ्री डॉट दिख रहा होगा कोने में, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर डेस्कटॉप साइट मोड एक लिख रहा है चौकोर सा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यह हमारा एक डेस्कटॉप मोड में खुलेगा, एक कंप्यूटर की स्क्रीन खुलेगा और प्रॉपर खुलेगा और एरर भी नहीं आएगा। अब इसको जूम करके मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, आप यहाँ देख लेना और पढ़ भी लेना, आपको समझ में आ रहा होगा। मैं आपको यहाँ से पहले इसको इधर स्क्रॉल करके आपको पूरा दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है एस्टेब्लिशमेंट सर्च, तो इसमें डिटेल जो डाली जाती है वह आप यहाँ देख सकते हो। आप इसको जो कंपनी का कोड नंबर होता है एंटर नंबर ओनली, उससे भी आप इसको कर सकते हो और उसके नाम से भी आप इसको कर सकते हो। तो हमें उसका कोई कोड पता नहीं है, हम ओनली नाम से सर्च करेंगे। तो आपको मैं यहाँ दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको कंपनी का जो भी नाम है आपको यहाँ पर डाल देना है। आपको जो भी कंपनी का नाम जितना आपको याद है वह डाल देना है और उसके बाद आप उसकी पूरी हिस्ट्री यहाँ से पता कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर डाल के आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। उसके लिए मैं यहाँ पर जो एक तीर का निशान आपको नजर आ रहा है रेड कलर का, यहाँ पर कंपनी का नाम डालूंगा और जो एक कैप्चा है इसको मैं यहाँ पर डालूंगा इस बॉक्स में और यहाँ पर सर्च पर क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। मुझे कोड नंबर पता नहीं है तो इसकी ज़रूरत नहीं है सेवन डिजिट का। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर जो ये ऑप्शन है मैं इसमें नाम सर्च कर देता हूँ। यहाँ पर एक नाम बोल देता हूँ मैं, मुस्कान एंटरप्राइजेज, मुस्कान एंटरप्राइजेज। और अब आप यहाँ देख सकते हो मैंने एक नाम सर्च किया है। आप किसी भी कंपनी का नाम किए हो तो उसको ऐसे सर्च कर लेना है और कैप्चा कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर डाल देना है। अब आपको यहाँ पर सर्च पर क्लिक कर देना है। यहाँ तक आपको शायद समझ में आ गया होगा। तो जो भी आपकी कंपनी है उसका नाम डाल देना है ओनली ओनली, और आपको ये बॉक्स खाली छोड़ देना है। ये वाला आपको सेवन डिजिट जो यहाँ लिख रहा है इसको खाली छोड़ देना है। तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा। यहाँ पर मेरा रेड कलर का तीर नजर आ रहा है, ये, ये ऑप्शन आपको डालने हैं और आपको सर्च पर क्लिक कर देना है, नाम ही डालना है कंपनी का। और आप यहाँ देख सकते हो मुस्कान से संबंधित जितनी भी कंपनी अभी तक ओपन है वह सभी आपको यहाँ पर नजर आएगी। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको यहाँ से दिखाने की। यहाँ पर ये आ गया है लिस्ट ऑफ एस्टेब्लिशमेंट आईडी जो इनकी होती है वह भी आपको नजर आएगी और आपको यहाँ पर कंपनी भी नजर आ जाएगी। तो इसके अनुसार आप इसको कर सकते हो।
आपकी कंपनी को आराम से चेक कर सकते हो। अब आपको इसकी एस्टेब्लिशमेंट आईडी पता लग गया होगा और नाम भी पता लग गया होगा कंपनी का, तो आप यहाँ से पता कर लेना। आपको मैं थोड़ा जूम करके भी दिखा रहा हूँ। यहाँ पर ये छियालीस कंपनियां टोटल रिकॉर्ड में आ रही है और यहाँ पर इनका एड्रेस होता है। ये ये मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, आपको मैं स्मॉल भी करके दिखा दूंगा। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये एड्रेस इनका होता है। अब आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी कंपनी कहाँ पर है। इसकी जानकारी के लिए ये एक एड्रेस होता है, प्रॉपर एड्रेस होता है, गली मोहल्ला यहाँ तक कि प्लॉट नंबर तक नजर आता है। लेकिन इसके अंदर आप यहाँ चेक करोगे तो ये ऑफिस नेम होता है कि आपका ऑफिस कहाँ पर है, आपका ऑफिस जिस जगह पर है उसको आप चेक कर सकते हो। अब आपको यहाँ दिख रहा होगा, यहाँ पर ये एक्शन व्यू डिटेल्स जो आपको यहाँ पर ऑप्शन आ रहे हैं ब्लू कलर में, यहाँ पर इन, इनसे आप अपना जो ये कंपनी है इसका इस पर क्लिक करके आप इसकी पूरी हिस्ट्री पता कर सकते हो। तो मैं आपको यहाँ से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर ये पांच ऑप्शन आ गए, जितनी भी कंपनियां हैं, इस कंपनियां हैं तो टोटल रिकॉर्ड में आपको यहाँ पर छियालीस दिख रही होगी। यहाँ पर कोशिश करता हूँ मैं इसको भी आपको समझाने की। ये छियालीस कंपनियां हैं। अब छियालीस में से आपकी कंपनी है इसको कैसे चेक करना है उसके लिए आपको मैं यहाँ दिखा देता हूँ। आपको कंपनी का पहले पता करना है कि आपकी कंपनी किस एड्रेस की है और उसके बाद आपको लोकेशन उसकी पता करना। अब आपको उसको ऑफिस पता करना है कि आपकी कंपनी कहाँ पर है, तो यहाँ से ऑफिस की जो लोकेशन है उससे आप उसको पता कर सकते हो। यहाँ पर मैं दूसरा ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करता हूँ नीचे, तो यहाँ पर दूसरी कंपनी आ जाती है। तो आपकी गुड़गांव में है, रोहतक में है, फरीदाबाद में है, रांची में है, तो उस हिसाब से आपको निकाल लेना है। यहाँ पर मैं किसी एक कंपनी का फोकस नहीं कर रहा हूँ, तो आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। आप नेक्स्ट करोगे तो यहाँ से और फोल्डर खुल जाएंगे, तो यहाँ से टोटल छियालीस कंपनी आपको नजर आने लग जाएगी। यहाँ पर चौथे ऑप्शन पर आ गया है, अब पांचवें ऑप्शन पर आ गया है। तो यहाँ पर आपको पूरी डिटेल यहाँ पर खत्म हो चुकी है। तो कुछ इस प्रकार से कंपनी का डाटा पूरा आ जाएगा और यहाँ से आपको एस्टेब्लिशमेंट आईडी में नजर आएगी, यहाँ पर आप देख सकते हो, और आपको नेम भी नजर आएगा कंपनी का। उसके बाद में आप यहाँ पर नजर आएगा उसका एड्रेस और आपको ऑफिस, तो ऑफिस से आपको उसकी ब्रांच कहाँ पर है उससे आपको पता कर लेना है। तो आपको समझ में यहाँ तक आ गया होगा। अब मैं एक कोई कंपनी को यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ, मान के चलिए मैं यहाँ से ये कानपुर वाली जो है इसको सेलेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। ये पांचों नंबर पे आपको यहाँ नजर आ रही है, इस व्यू पर क्लिक करूंगा तो पूरी हिस्ट्री इसकी आ जाएगी। अब आपको मैं यहाँ दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये हमारी कंपनी पर हम वर्किंग करते हैं, तो यह इसका डाटा आ गया है। अब यहाँ से आप अपना जो कंपनी है उसका जो व्यू है पूरी देख सकते हो। यहाँ से आपको establishment code होता है तो आपको यहाँ नजर आएगा, नेम आपको यहाँ नजर आएगा कंपनी का, और स्टेटस क्या क्या है यहाँ पर नजर आ जाएगा जो, और यहाँ पर इसका इस आर पोर्टल भी नजर आ जाएगा। और आप यहाँ देख सकते हो ये लॉगिन क्रेडिट बाई ओनर, तो आपको यहाँ से पूरा इसका डाटा नजर आ जाएगा। आप देख सकते हो इसका पूरा स्टेटस नजर आएगा। और आपको मैं यहाँ से दिखाने की कोशिश करता हूँ, इसको थोड़ा मैं स्क्रॉल करता हूँ यहाँ से, तो और आपको यहाँ पर इसका पूरा एड्रेस लिस्ट डेट आपको यहाँ नजर आ जाएगी। ये कंपनी कहाँ पर है आपकी, क्या इसकी डिटेल है, लोकेशन इसकी क्या है, तो यह फोल्डर आपको एकदम ढंग से देख लेना है। तो इससे आप कंपनी का जो पूरा डाटा है वह पता कर सकते हो। यहाँ पर ये आपको दिख रहा होगा, ये इसको आपको देख लेना है, पढ़ लेना है, तो आपकी यह समझ में आगे होगा। आपको मैं प्रॉपर तरीके से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ से आप इसका देख लेना ये ऐसा एक कोड क्या है, नाम क्या है कंपनी का, एड्रेस वगैरह क्या है। तो इस प्रकार से आप अपनी जो हिस्ट्री है पूरी इसकी पता कर सकते हो और आप अपना जो कंपनी है उसका पूरा डाटा पता कर सकते हो। आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। इस कंपनी का जो EPFO ऑफिस हमारा लगता है वह आपको यहाँ नजर आ रहा होगा। मैं कोशिश कर आपको यहाँ से दिखाने की। यहाँ पर लिखा हुआ है EPFO office address Nidhi Bhavan Sarvodaya Sarvodaya Nagar. तो आप यहाँ देख सकते हो, इसको आपको नजर भी आ होगा। तो यहाँ से आप इसको चेक कर लेना। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। रीजनल ऑफिस, इसका रीजनल जो ऑफिस है वह आपका यूपी कानपुर लगता है। तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सीख किस प्रकार से आप भी अपना Establishment आईडी जो सर्च करके उससे आप अपनी कंपनी का पूरा एड्रेस निकाल सकते हो और आप उसका एड्रेस निकाल के उसका रीजनल ऑफिस भी पता कर सकते हो। तो आपको ये दोनों चीज़ मैं किसमें क्लियर कर चुका हूँ, रीजनल ऑफिस भी पता कर सकते हो और कंपनी कहाँ पर है आपकी उसका पूरा एड्रेस पता कर सकते हो। कभी भी आप उसको ईमेल द्वारा, आपके एड्रेस द्वारा उससे कॉन्टैक्ट करके उससे बात कर सकते हो। जो भी आपकी PF से संबंधित प्रॉब्लम है आप रीजनल ऑफिस से उससे संपर्क कर सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सीख चुके किस प्रकार से आप भी स्टेट में सर्च करके उस कंपनी को कैसे पता कर सकते हो जिस कंपनी में आपने काम किया है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।